Mission Kvs, स्वागत है आपका Mission Kvs में। और आज हम लोग एक नए टॉपिक के साथ इसकी शुरुआत कर रहे हैं, Gs preparation for DSSSB part 1। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये जो टॉपिक है इसके क्वेश्चन तो लगभग काफ़ी सारे एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं। ज्योग्राफी का एक टॉपिक है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, हमको पता होना चाहिए। बेसिकली इसका जो कंटेंट है वो सिक्स और सेवन्थ के एनसीईआरटी में मिलता है और उसी को बेस बनाकर मैंने इस कंटेंट को आपके सामने रिप्रेजेंट किया है with full animation and bilingual. तो कोशिश ये रहेगी कि आपको इनमें से ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें याद हो जाएँ और उतना ही चीज़ें रखी हैं जितने क्वेश्चन में फॉर्म होकर आपके सामने पेश हो सकती हैं। ठीक है, तो बेसिकली हमारी जो अर्थ है वो 5 लेयर्स से मिलकर बना है। देखो हमारे अर्थ पे पानी जो आपको पता है बायोस्फीयर है, लिथोस्फीयर है, हाइड्रोस्फीयर है, ठीक है। तो इस, इस सब में जो आपका Atmosphere है ना वो 5 लेयर से, बेसिकली 5 लेयर से मिलकर बना हुआ है। हर लेयर का एक अपना महत्व है। हर लेयर हमारे अर्थ के लिए बिल्कुल ज़्यादा, बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है। हर लेयर में कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ घटती हैं जो आपको इस पिक्चर में दिखाई जा रही है। कहीं पे, अ, मीटियोर्स दिखाई दे रहे हैं, कहीं पे सैटेलाइट दिखाई दे रही है, कहीं पे रॉकेट दिखाई दे रहे हैं, कहीं पे एरोप्लेन और कहीं पे ये जो रॉकेट लॉन्च वगैरह सब दिखाई दे रहे हैं। तो हर लेयर का अपना अपना महत्व है, तो सबको एक एक करके बारी बारी समझते हैं ऑर्डर में। ये लिखा है यहाँ पे इंग्लिश में, लेकिन मैंने इसका हिंदी ट्रांसलेशन में लिखा हुआ है। सो लेट्स स्टार्ट। पहले थोड़ा Atmosphere के बारे में समझ लेते हैं। वायुमंडल होता क्या है, बेसिक सी डेफिनेशन। भाई the earth is surrounded by layer of gas called Atmosphere. मतलब अर्थ जो है हमने पढ़ा भी है कि कंबल की तरह लपेटा हुआ है जो हमारे Atmosphere है उसने अर्थ को, ठीक है। और यही एक रीज़न है हमारी एग्जिस्टेंस का। वायुमंडल है और आपका जलमंडल है, ठीक है। ये तो मो-, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। जल और वायु जहाँ मिल गए वहाँ पे एग्जिस्टेंस हमारी बनी हुई है, ठीक है। और the atmosphere extend up to the height of above 1600 kilometres, मतलब इतने दूरी तक हमारा Atmosphere फैला हुआ है। काफ़ी फैला हुआ बिजनेस है Atmosphere का। खैर हमें अब इसकी लेयर्स के बारे में एक एक करके पढ़ना है, ठीक है। हमारी जो पहली लेयर आती है उसको हम ट्रोपोस्फेयर कहते हैं, यानी क्षोभ मंडल कहते हैं। हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण, सबसे इम्पॉर्टेंट लेयर हम ह्यूमन बींग्स के लिए यही है। सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए ट्रोपोस्फेयर बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। उसका बहुत सारा रीज़न है, आओ उस रीज़न को समझें। पहले इसकी, ये सबसे इंपॉर्टेंट लेयर है, मैंने बता दिया। इसकी हाइट जो है, एवरेज हाइट जो है वो 13 किलोमीटर है। कहीं कहीं पे अलग अलग हाइट दिखाई गई है, लेकिन हमको एनसीईआरटी के साथ जाना है, ठीक है। एनसीईआरटी में 13 किलोमीटर है तो हम उसको 13 किलोमीटर ही लेंगे, ठीक है। अब हम इसी मंडल में मौजूद वायु से सांस लेते हैं। ऑक्सीजन जो पाई जाती है ना सांस लेने वाली, वो इसी में पाई जाती है और इसी की वजह से हम आसानी से सांस ले पाते हैं, ठीक है। यही वो स्तर है जहाँ पे सांस लेने में इंसान को दिक्कत नहीं होती और माउंट एवरेस्ट भी इसी लेवल पे पाया जाता है, ठीक है। इसी Atmosphere में, इसी Atmosphere की लेयर में पाया जाता है, ठीक है। मौसम की लगभग सभी घटनाएँ जैसे वर्षा, कोहरा और ओलावर्षण यानी रेन, फॉग और हेल इसी लेयर में पाए जाते हैं, ठीक है। यानी आपको रेन मिल जाती है इसमें देखने को, ओला यानी आपकी हेल मिल जाती है यहाँ पे देखने को, और आपका फॉग, ये तीनों चीज़ यहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट लेयर है भाई, सांस जहाँ ले रहे हो वो लेयर तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। माउंट एवरेस्ट इसमें पाया जाता है, ठीक है। मौसम की लगभग सारी गतिविधियाँ इसमें पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी फर्स्ट लेयर, ठीक है, क्षोभ मंडल। नेक्स्ट इज स्ट्रेटोस्फेयर, समताप मंडल। क्षोभ मंडल के जस्ट ऊपर समताप मंडल, एक के ऊपर एक है ये, स्टेयर वाइज, एक के ऊपर एक के ऊपर एक, ठीक है। समताप मंडल जो है यहाँ पे मौसम से संबंधित गतिविधियाँ तो नहीं पाई जाती, यानी हेल वगैरह, बारिश वगैरह, ये सब फॉग वगैरह इतनी देखने को नहीं मिलती। इसीलिए यहाँ पे आपको ये जो गैस बलून्स होते हैं ना, और ये आपका एरोप्लेन वगैरह, एयरक्राफ्ट्स वगैरह, वो यहीं इसी लेयर में उड़ते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। इसकी एवरेज हाइट जो है वो 50 किलोमीटर है फ्रॉम द सरफेस, ठीक है, 50 किलोमीटर है। फिर the stratosphere is free from any weather disturbance like a thunderstorm, cloud और टर्बुलेंस। अब भाई हर तरह की चीज़ जो मैंने बता दी आपको, यहाँ पे ना वर्षा वगैरह का कोई पंगा है, ना ओला हेल वगैरह का कोई पंगा है, ना फॉग वगैरह का कोई पंगा है, तो यहाँ पे आराम से आप लोग उड़ती हुई देख लेते हो जहाज़ वगैरह को। Therefore this layer is suitable for flying jet aircraft और एरोप्लेन वगैरह, ठीक है। इसके इसके बिल्कुल जो ये लेयर है ना, इसके डाउन डाउन डाउनर पार्ट में, जिसको निचला हिस्सा है, उसमें ये सब चीज़ें उड़ती हुई दिखाई देती हैं, एरोप्लेन वगैरह। अब ओजोन लेयर भी इसी में पाई जाती है, जो हमें यूवी रेज से प्रोटेक्ट करती है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर पेपर में पूछ लिया ozone layer is found in which layer of atmosphere, तो स्ट्रेटोस्फेयर है, वो स्ट्रेटोस्फेयर में पाई जाती है ओजोन लेयर, और ये हमें यूवी रेज से बचाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपको पता है हमारी ओजोन लेयर पे खतरा है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, और अगर ओजोन लेयर पे ऐसी छेद होता गया तो यूवी रेज डायरेक्ट एंटर करेगी हमारी अर्थ पे, और वो हमारे लिए बहुत नुकसानदायक होने वाला है, ठीक है। तो ओजोन लेयर जब तक है वो हमारी मदर अर्थ के लिए एक सर्वाइवर का काम कर रहा है, जो बचाने का काम कर रहा है बिल्कुल, ठीक है। अब नेक्स्ट मंडल जो है, नेक्स्ट जो हमारा एटमॉस्फेयर का लेयर है वो है मेसोस्फेयर। मेसोस्फेयर ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये ना होता तो मतलब ये हमें काफ़ी बार खतरों से बचा लेता है। आप लोगों ने आसमान में रोज़ टूटते हुए तारे देखे होंगे। अक्सर जो लोग ऐसी जगहों पर रहते हैं जहाँ पे आसमान बिल्कुल साफ है, वहाँ पे आपको एक चमकते हुए तारे एक लाइन से जाती हुई दिखती है, तो हम कहते हैं अरे टूटता हुआ तारा दिख रहा है। असल में वो मीटियोर वगैरह होते हैं जो इसी लेयर से टकराकर ऊपर ही ऊपर बर्न हो जाते हैं, जल जाते हैं। ज़्यादातर जो हमें हमारे अर्थ में एंटर नहीं कर पाते मीटियोर्स, वो इसी की वजह से है, इस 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 लेयर की वजह से, वरना अर्थ तो कब का तबाह हो गया होता, ठीक है। यही ऊपर ही ऊपर बर्न कर देता है, जला देता है, ठीक है। लेकिन कोई बड़ा आ गया अगर मीटियोर वगैरह तो तो हमारा काम खत्म है। But most of the time जब भी आपको टूटता हुआ तारा दिखता है वो असल में कोई विश मांगने के लिए नहीं है, वो एक मीटियोर होता है जो ऊपर ही बर्न हो गया होता है just because of just this layer, ठीक है। चलो इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। इसकी एवरेज हाइट जो है वो ग्राउंड से 80 किलोमीटर्स है। फिर इसकी लोकेशन जस्ट स्ट्रेटोस्फेयर के ऊपर है, ठीक है।
The mesosphere is also where most meteor और space rocks and metal burn up before they can crash the ground. सही बात है, हिंदी में बता देता हूँ कि भाई जितने भी आपके मीटियोर वगैरह आते हैं, एस्ट्रॉयड बेल्ट से कुछ निकल के आ गया, कुछ भी निकल के आ गया, तो वो भाई साहब हमारे अर्थ पे टकराने वाले होते अगर ये वाला हमारा मेसोस्फीयर नहीं होता। ये लेयर हमें उससे बचाती, ऊपर ही ऊपर बर्न कर देती है, ठीक है। तो एक तरीके से हमारी क्या है, अर्थ की प्रोटेक्टर है। इस तरीके से आती हैं जितने भी मीटोर वगैरह होते हैं, ये जो लेयर है मेसोस्फीयर, ये हमारी पृथ्वी की रक्षक है। अगर ये ना होती तो अब तक हम भी ना होते, खत्म था मामला अपना, ठीक है। थर्मोस्फीयर, वायुमंडल। अब थर्मोस्फीयर जो है वो काफ़ी बड़ा है, तो इसके अंदर एक पार्ट और आता है, ठीक है। थर्मोस्फीयर, इसी में आपको इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन वगैरह, सैटेलाइट वगैरह देखने को मिलती हैं, ठीक है, जिससे आ-, आजकल हम लोग आर्टिफिशियल सैटेलाइट का बहुत यूज़ कर रहे हैं ना, वो इसी में देखने को मिलती हैं, ठीक है। अब थर्मोस्फीयर का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है लोनोस्फीयर यानी आयन मंडल। आयन मंडल इसी का इंपॉर्टेंट भाग है, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसकी जो एवरेज हाइट है वो आपकी आठ सौ से चार, आठ सौ, आठ सौ से चार सौ नहीं, अस्सी से चार सौ किलोमीटर होगा। यहाँ पे बाय मिस्टेक मैंने इसको, मैं एक, एक मिनट बस दे दो, मैं ठीक कर दे रहा हूँ इसको, जस्ट अ सेकेंड। यस, मैंने इसको ठीक कर दिया है। इसकी एवरेज हाइट जो है वो अस्सी से चार सौ किलोमीटर है। एक्चुअली होता क्या है कि कभी कभी टाइपिंग में मिस्टेक हो जाती है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। तो थर्मोस्फेयर का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है आयन मंडल, या फिर जिसको आप इंग्लिश में कह सकते हो लोनोस्फेयर। अब इसमें क्या क्या एक्टिविटीज़ होती है, सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी होती है this layer helps in the radio transmission. Radio संचार के लिए इस परत का उपयोग किया जाता है, क्योंकि इसमें सैटेलाइट्स होती है और सैटेलाइट्स लगाई इसलिए जाती है ताकि आपका रेडियो संचार अच्छे से हो पाए। आज हम जितनी भी टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं उसका रीज़न ये रेडियो संचार वगैरह ही है। अगर ये ना हो तो हम टेक्नोलॉजी कैसे यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। और इस तरीके से होती है ये। एक्चुअली ना क्या करता है, रिफ्लेक्ट कर देता है, जो भी रेडियो ट्रांसमिशन होती है उसको रिफ्लेक्ट कर देता है, और उसी से हम लोग अपना नेटवर्क वगैरह पता नहीं क्या क्या चीज़ें यूज़ कर लेते हैं। तो इस लेयर की भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ओके। लास्ट हमारी जो लेयर है वो है बहिर्मंडल या फिर एक्सोस्फीयर। एक्सोस्फीयर मतलब बिल्कुल बाहर, स्पेस और इसके बीच में बाउंड्री है, इसके बाद स्पेस शुरू हो जाता है, ठीक है। इसकी एंडिंग पे स्पेस शुरू बिल्कुल, ठीक है, इस तरीके से। बस इसकी जहाँ एंडिंग होती है वहाँ पे स्पेस चालू हो जाता है। This layer separate the rest of the atmosphere from the outer space. सही बात है भाई, जितना भी बाहर का अंतरिक्ष है ये उससे हमारे अर्थ के Atmosphere को बिल्कुल अलग करता है। ये बॉर्डर लाइन है, ठीक है। जैसे इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर लाइन है, वैसे ये बॉर्डर लाइन है हमारे वायुमंडल यानी Atmosphere का और स्पेस का, ठीक है। हल्की गैस जैसे हीलियम और हाइड्रोजन यहीं से अंतरिक्ष में तैरती हुई निकल जाती है, मतलब अंतरिक्ष में यहीं से तैरती हैं।
क्योंकि अंतरिक्ष में आपके वो तो है नहीं, ऑक्सीजन तो है नहीं, हीलियम हाइड्रोजन देखने को मिलती है, ठीक है। तो वो यहीं से इसी लेयर से होती हुई निकलती है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी, इसमें मैंने वही चीज़ डाली है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। वीडियो को मैंने थोड़ा छोटा रखा है और कंटेंट काफ़ी प्रिसाइज रखा है जो बिल्कुल टू द पॉइंट है, ठीक है। इसमें कुछ चीज़ें अगर आपको समझ में ना आई हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। कहीं पे आपको कोई प्रॉब्लम परेशानी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और हमारे चैनल को ऐसे सपोर्ट करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बने रहिए Mission Kvs के साथ। Thank you.